जोहार दोस्तों, कैसे हो सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत ही बढ़िया होंगे। तो दोस्तों साल का ये मेरा पहला वीडियो है जो दोस्तों मैं Alight Motion पर एडिट करने वाला हूं। तो अभी अपनी मोबाइल की स्क्रीन पर जिस वीडियो को देख रहे हो इसी वाले वीडियो को दोस्तों मैं Alight Motion पर एडिट करके दिखाऊंगा। अगर दोस्तों आपके फोन में Alight Motion पहले से इंस्टॉल है तो अच्छी बात है, वरना आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। आप मेरे डिस्क्रिप्शन से Alight Motion को डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लीजिएगा। इंस्टॉल कर लेने के बाद साथियों वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और इस साल का दोस्तों मेरा गोल है वन मिलियन सब्सक्राइबर का, जो कि आप लोगों को किसी भी हाल में करवाना है। तो गाइस जिस कोई बंदा भी अगर मेरे वीडियो को सब्सक्राइब किए बिना ही देख रहे हो तो नीचे आपको सब्सक्राइब वाला बटन दिखेगा, जल्दी सब्सक्राइब कर लो। बाकी साथियों चलिए मैं अपनी मोबाइल की स्क्रीन की ओर लेके चलता हूँ, then आपको वहां पर दिखाता हूँ कैसे दोस्तों आपको वीडियो को एडिट करना है।
तो दोस्तों इस तरह के वीडियो को आपको एडिट करने के लिए सबसे पहले आपको अपना जो फोटो है उसको आपको एडिट करना होगा। उसके लिए साथियों आपको Pixelleb app को ओपन करना है। अगर आपके फ़ोन में Pixelleb app पहले से इंस्टॉल है तो अच्छी बात है, वरना आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा। अब साथियों आपको इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा, कलर वाले ऑप्शन पर जाइएगा, यहाँ पर आपको ब्लैक कलर सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आपको इमेज साइज वाले ऑप्शन पर जाना होगा। यहाँ पर गाइस जो वेल्थ है आपको यहाँ पे वन फोर फोर जीरो रखना होगा और ये जो हाइट है इसको आपको यहाँ पे टू फाइव सिक्स जीरो कर देना है। इससे आपका जो एक्सपेक्ट रेशियो है और नाइन is to sixteen में आ जाएगा। अब आपको ओके प्रेस कर लेना होगा। ओके प्रेस करने के बाद साथियों अभी आपको यहाँ पे इस वाले ऑप्शन पर क्लिक करना होगा। फ्रॉम गैलरी वाले ऑप्शन पर आप यहाँ पे क्लिक कर दीजिएगा। करने के बाद साथियों आपका जो फोटो है उस वाली फोटो को आपको यहाँ पर ऐड करना होगा। यहाँ पर गाइस इसको one by one aspect ratio में आप सेलेक्ट कीजिएगा और इस टाइप से गाइस आपको अपना जो फोटो है उसको आपको यहाँ पर एडजस्ट कर लेना होगा। एडजस्ट करने के बाद साथियों अभी आप ये जो फोटो है इसको आप यहाँ पे कुछ इस तरह से बीचों बीच में आप यहाँ पे एडजस्ट कीजिएगा। अब चाहे तो गाइस आप इसको ऐसे ही छोड़ सकते हो, आप चाहे तो इसको आउटलाइन भी डाल सकते हो। आउटलाइन डालने के लिए दोस्तों आपको इस पर क्लिक करना है। यहाँ पर साथियों आपको स्ट्रोक वाले ऑप्शन पे जाना होगा, इसको आप इनेबल कीजिएगा और यहाँ पर आप व्हाइट कलर को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर जो स्ट्रोक का साइज है आप यहाँ पर इंक्रीज करके आप यहाँ पर बढ़ा सकते हो। उसके बाद आप यहाँ पर ओके प्रेस कर लीजिएगा। अब साथियों आपको यहाँ पे इस वाले प्लस के मार्क पे क्लिक करना होगा, टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाइएगा। यहाँ पर साथियों आपको ए वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। एडिट वाले ऑप्शन में जाके जो ये लिखा हुआ है इसको पहले आप हटा लीजिएगा। हटा लेने के बाद साथियों आप यहाँ पे अपने वीडियो के हिसाब से डाल सकते हो। तो मैं गाइस यहाँ पे भाई वाला जो वीडियो इसको बनाने वाला हूँ, सो टेक्स्ट को मैंने पहले ही यहाँ पे नोटपैड पे लिख के रखा था। इसको गाइस मैं यहाँ पर अभी कुछ इस तरह से पेस्ट कर दूंगा। पेस्ट करने के बाद आपको ओके प्रेस कर लेना होगा।
अब साथियों कुछ इस तरह से आपका जो टेक्स्ट है इसको अभी आपको यहाँ पे अपनी जो फोटो है फोटो के नीचे में आप यहाँ पर कुछ इस टाइप से एडजस्ट कीजिएगा। एडजस्ट करने के बाद साथियों आपको यहाँ पे इसका जो कलर है आप यहाँ पे चेंज कीजिएगा। सो कलर वाले ऑप्शन में जाके यहाँ पर इसको येलो कलर करना होगा। अब साथियों आप थोड़ा सा और अगर स्लाइड करोगे तो आपको फॉन्ट दिखेगा, इस पर क्लिक करके आप यहाँ पे ये वाला फॉन्ट को आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। अब साथियों वापस से आप यहाँ पे जो कलर वाला ऑप्शन है इसी पर आप यहाँ पे चले जाइएगा। जाने के बाद दोस्तों जो भाई वाला टेक्स्ट है इसको गाइस अभी आपको यहाँ पर रेड कलर बनाना है। सो इसको अभी पहले आप घिसका के सिर्फ भाई वाले टेक्स्ट पे आप यहाँ पे ले आइएगा। लाने के बाद इसको अभी आप यहाँ पे रेड कलर सेलेक्ट कर लीजिएगा। जैसे गाइस आप इसको सिलेक्ट करोगे यहाँ पर गाइस आपका जो भाई वाला टेक्स्ट यहाँ पे देख सकते हो रेड हो गया है। अब आपको ओके प्रेस करना होगा। अब साथियों आप यहाँ पे नीचे में अगर देखोगे तो फ्रेंड्स आपको यहाँ पे शेडो दिखेगा। आपको इस पर क्लिक करके इसको आप यहाँ पर इनेबल कर दीजिएगा और इसको आपको यहाँ पे येलो कलर रखना होगा। इससे यहाँ पर कुछ इस तरह का कलर आएगा, आप यहाँ पे देख सकते हो। अब चाहे तो इसको कुछ इस तरह से आप यहाँ पे इसको एडजस्ट भी अच्छे से कर सकते हो। तो मैं यहाँ पे कुछ इस तरह से इसको एडजस्ट कर लिया हूँ। एडजस्ट करने के बाद वापस से आपको यहाँ पे प्लस का मार्क पे क्लिक करना होगा। टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे जाइएगा, एडिट वाले ऑप्शन पे जाना होगा। जाने के बाद साथियों अभी आपको इमोजी पे क्लिक करना है। ये वाला इमोजी सिलेक्ट कीजिएगा, उसके बाद ये वाला, उसके बाद ये वाला, ये तीन इमोजी आपको यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना होगा। उसके बाद आप ओके प्रेस कीजिएगा। अब ये वाला जो इमोजी है आपको यहाँ पर बीचों बीच में आप यहाँ पर कुछ इस टाइप से ले आइएगा। लाने के बाद दोस्तों अभी आपको लास्ट में जाना होगा। इसमें गाइस जो शेडो है इसको आप इनेबल कर दीजिएगा और इसको गाइस आपको यहाँ पर रेड कलर सेलेक्ट करना होगा। रेड कलर सेलेक्ट करने के बाद आप ओके प्रेस कर लीजिएगा। अब गाइस इसका शेडो चाहिए, सो इसको आपको यहाँ पर इनेबल कर देना है। देख सकते हो यहाँ पर मेरा शेडो आ चुका है। तो कितना बढ़िया मेरा यहाँ पर फोटो यहाँ पर रेडी हो चुका है, आप देख सकते हो। अब साथियों आपको इस वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है, सेव एज इमेज वाले ऑप्शन में जाइएगा। यहाँ पर साथियों आपको अल्ट्रा में करके अपना जो फोटो है उसको गैलरी में सेव कर लेना होगा। सेव करने के बाद साथियों आपको यहाँ पे एडिटिंग के लिए Alight Motion app को ओपन करना है। जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हो मेरा जो Alight Motion app है मैंने यहाँ पर ओपन कर लिया है। अब साथियों आपको इस वाले प्लस के मार्क पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप नाइन is to sixteen रखिएगा, यहाँ पे टेन एटी, इसको चाहे तो आप सिक्सटी भी कर सकते हो, तो मैं इसको थर्टी यहाँ पर रहने दूंगा। अब बैकग्राउंड का जो कलर है गाइस आपको यहाँ पे एक ब्लैक कलर का बैकग्राउंड सेलेक्ट करना होगा। उसके बाद आप यहाँ पे क्रिएट प्रोजेक्ट के ऑप्शन पे क्लिक कर दीजिएगा। अब साथियों आपको इस वाले प्लस के मार्क पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर साथियों आपको मीडिया वाले ऑप्शन में जाइएगा, then आपने जो फोटो बनाया है उस वाली फोटो को आपको यहाँ पर ऐड कर देना होगा। ऐड करने के बाद साथियों डबल फिंगर की मदद से आप चाहे तो थोड़ा इसको आप यहाँ बढ़ा करके अच्छे से एडजस्ट आप यहाँ पर कर लीजिएगा।
अब साथियों बारी है वीडियो में ऑडियो को ऐड करने का। उसके लिए आपको इस वाले ऑप्शन पर जाना होगा। यहाँ पर आप ऑडियो पे क्लिक कीजिएगा। आपको दोस्तों इस वाले वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में ऑडियो का लिंक मिल जाएगा। आप यहाँ पर ऑडियो को सेट करके ऐड कर दीजिएगा। ऐड करने के बाद साथियों आपको यहाँ पे एंडिंग में जाना होगा। अब फोटो वाले फाइल पे आप यहाँ पे क्लिक कीजिएगा और इस पर क्लिक करके फोटो का ड्यूरेशन आपके ऑडियो के बराबर में यहाँ पर हो जाएगा। अब आपको अपने वीडियो के स्टार्टिंग तरफ में आना होगा। यहाँ पर आपको अपनी फोटो पे क्लिक करना है। इफेक्ट वाले ऑप्शन पे आपको जाना होगा। ऐड इफेक्ट के ऑप्शन पे सेट कीजिएगा। जो सर्च वाला ऑप्शन दिख रहा होगा इस पर गाइस आपको यहाँ पर क्लिक करना है और यहाँ पर अभी आपको लिखना होगा पेज। जब लिख के सर्च करोगे आपके सामने ये वाला इफेक्ट आएगा। आपको इसको सिलेक्ट कर देना होगा। स्टैंडर्ड सेटिंग को आप यहाँ पर ऑन कीजिएगा। अब साथियों अभी आपको इसको बढ़ा के जब तक गाइस ये फ्रेम के बाहर आपका ना चला जाए तब तक आपको इसको बढ़ाते रहना होगा। तो देख सकते हो थोड़ा सा मेरा बचा, अब यहाँ पर मेरा पूरा बाहर चला गया है। अब इस जगह पे गाइस आपको एक बार की फ्रेम पे एक बार क्लिक करना होगा। अभी आपको यहाँ पे एंडिंग में आना है। आने के बाद साथियों प्लस के मार्क पे आप क्लिक कीजिएगा। अब वापस से गाइस इसको अभी आप यहाँ पे जीरो पे आपको कर देना होगा। फाइनली आपका जो वीडियो यहाँ पे रेडी हो गया है। अब अगर मैं अपने वीडियो को अगर प्ले करके आपको दिखाऊं तो मेरा वीडियो गाइस यहाँ पर कुछ इस तरह से दिखेगा, देख सकते हो। तो दोस्तों इस तरह से आप बहुत ही आसान सिस्टम को फॉलो करके आप इस तरह का वीडियो एडिट कर सकते हैं। बाकी वीडियो को सेव करने के लिए आपको यहाँ पे शेयर पे क्लिक करना होगा। यहाँ पर आप जैसा भी आप रखना चाहते हो वैसा रख के आप अपना वीडियो को आप यहाँ पर एक्सपर्ट कर लीजिएगा।
तो यार आपने अगर मेरे लास्ट दो वीडियो को नहीं देखा है तो इन दोनों जगह पे क्लिक करके आप देख सकते हो। और आज का दोस्तों जो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताइएगा। अच्छा लगा तो लाइक कीजिएगा, नहीं अच्छा लगा तो डिसलाइक कर दीजिएगा। यार तुम्हारे भाई का दिल बहुत बड़ा है। और यहीं पर मेरे चैनल का लोगो दिख रहा होगा जिस पर क्लिक करके आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तब तक के लिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट एडिटिंग वाले वीडियो के ट्यूटोरियल के साथ। बाय बाय, टाटा, नमस्कार।